दोस्तों, stock market investment में कुछ stocks ऐसे होते हैं जो कि short term investment की कैटेगरी में आते हैं और छोटी अवधि में भी एक अच्छा खासा रिटर्न्स दे जाते हैं। इस वीडियो में हम बात करेंगे पांच ऐसे short term stocks के बारे में और जानने की कोशिश करेंगे कि क्या ये आने वाले कुछ महीनों में हमें रिटर्न्स देने का पोटेंशियल रखते हैं या नहीं। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका एक बार फिर से stock4retail पर stock market से जुड़ी एक नई जानकारी के साथ। तो ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग साथ ही साथ इन्फॉर्मेटिव भी होने वाली है, क्योंकि इस वीडियो में हम पांच stocks के बारे में डिस्कशन करने वाले हैं और साथ ही साथ ये भी जानने वाले हैं कि क्या ये हमारे short term investment के कैटेगरी में आते हैं या नहीं। तो वीडियो को यहाँ पे पूरा देखिए और कुछ नया सीखिए और वीडियो को लाइक करना ना भूलिएगा। आप लोग के कमेंट से हमें पता चल रहा है कि आप लोग को इन्फॉर्मेशन समझ में आ रही है, आप लोग stock market के बारे में सीख रहे हैं और सीखने के साथ ही साथ मोस्ट इंपॉर्टेंटली आप लोग प्रॉफिटेबल बनने की राह पर आगे बढ़ रहे हैं। ठीक है, तो यहाँ पे जिस टूल का हम इस्तेमाल करेंगे वो है शून्य बाई फिनवेजिया द्वारा provided A I powered predictive analytics tool for the stock market. Basically जो शून्य बाई फिनवेजिया है ये आपको डिस्काउंट ब्रोकर की तरह काम करता है और ये बिल्कुल कमीशन फ्री फैसिलिटीज प्रोवाइड करता है stocks में इन्वेस्टमेंट या ट्रेडिंग के लिए। साथ ही साथ futures and options, E T Fs, bonds, direct mutual funds में आप बिना किसी ब्रोकरेज या चार्जेस के इन्वेस्टमेंट्स कर सकते हैं। ठीक है, हम जब भी short term stocks की बात करते हैं राइट, तो शॉर्ट टर्म में क्या होता है कि हमारे पास दो अपॉर्चुनिटीज होती हैं, या तो stocks ने रिसेंटली ब्रेकआउट किया हो या stocks टेक्निकली एक ऐसे लेवल पे गिरावट के बाद मिल रहा हो जहां से वो ब्रेकआउट कर सकता हो। तो यहाँ पे हम कुछ ऐसे stocks डिस्कस करने की कोशिश करेंगे और साथ ही साथ ये भी देखेंगे कि क्या ये वाकई में अपने फंडामेंटल्स को जस्टिफाई करते हुए सर्टेन टेक्निकल लेवल्स पे आए हैं या नहीं। ठीक है, तो जो पहली कंपनी जिसके बारे में हम डिस्कस करेंगे इसका प्रोडक्ट सेगमेंट आप देखिए, तो ये बेसिकली एक ऐसे बिजनेस सेगमेंट से बिलोंग करती है जिसमें कि इसका अराउंड फिफ्टी परसेंट का मोनोपोली है। और साथ ही साथ यहाँ पे फंडामेंटल्स अगर हम देखें तो आप देख सकते हैं ये कंसिस्टेंटली डिविडेंड प्रोवाइड कर रही है, कंपनी प्रॉफिटेबल है, कैश फ्लो भी पॉजिटिव है, पेट्रोस्की स्कोर के हिसाब से लॉन्ग टर्म के लिए फिट बैठ रही है। हालांकि हम यहाँ पे लॉन्ग टर्म वगैरह की बात नहीं कर रहे, बट फिर भी जनरली हम देखते हैं ये सारे पैरामीटर्स। यहाँ पे आप देखिए तो रिटर्न ऑन इक्विटी बेहतरीन है, रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड बेहतरीन है, डेट टू इक्विटी एक है, एक से ज़्यादा है, थोड़ा सा कह सकते हैं डेट का प्रेशर रहने वाला है इस पर। प्राइस टू अर्निंग रेशियो के हिसाब से अभी भी ये अंडर वैल्यूड के आसपास देखने को मिल रहा है, यानी कि इसमें अभी भी प्राइसेस में अप्रिसिएशन हो सकती है। अब ध्यान दीजिए तो ये फिफ्टी टू वीक्स लो के आसपास मिल रहा है। तो जैसा कि हमने आपको बताया था राइट, अपॉर्चुनिटी शॉर्ट टर्म में होती हैं जब वो एक गिरावट के बाद रिवर्स करने की कोशिश कर रहा हो या ब्रेकआउट दिया उसने। तो यहाँ पे अगर हम टेक्निकल एनालिसिस करेंगे इसकी, तो टेक्निकल्स पे आप देख सकते हैं कि ऑब्वियसली इसमें गिरावट हुई है और गिरावट के बाद यहाँ पे बारह सौ तेरह रुपये के आसपास सपोर्ट बनाने के बाद आपको एक रिवर्जन देने की कोशिश करता हुआ दिखाई दे रहा है एक दिन के कैंडलस्टिक चार्ट पर। अब अगर stock तेरह सौ चौरानवे रुपये के प्राइस को ब्रेक कर जाता है तो हमें यहाँ पे फर्दर पंद्रह सौ पचास और इवन सोलह सौ पचास रुपये के प्राइसेस देखने को मिल सकते हैं। ठीक, यहाँ पे अगर हम शेयर होल्डिंग पैटर्न देखें तो जून ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री का डाटा आप देखिए, अड़तीस परसेंट के आसपास प्रमोटर्स थे, इकतीस परसेंट के आसपास यहाँ पे पब्लिक थी और बाकी जितने भी बचे थे करीब करीब अट्ठाईस उनतीस परसेंट के आसपास आपको इंस्टीट्यूशंस देखने को मिल रहे थे।
अब ध्यान दीजिए तो दिसंबर ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री आते आते आपको पब्लिक इन्वेस्टमेंट बढ़ती हुई दिखाई दे रही है। यहाँ पे धीरे धीरे प्रमोटर्स अपने stock की होल्डिंग को खाली करते हुए भाग रहे हैं। तो जनरली किसी भी stock में अगर प्रमोटर्स अपनी होल्डिंग पूरी की पूरी खाली कर रहे हैं over a period of time और पब्लिक इन्वेस्टमेंट उसमें बढ़ रही है, तो ऐसे stocks में जनरली नेगेटिव सेंटिमेंट्स होते हैं। बट हम सिंस यहाँ पे शॉर्ट टर्म की बात कर रहे हैं तो इस बात को फिलहाल हम इग्नोर करेंगे और यहाँ पे हम देख रहे हैं कि टेक्निकल्स के हिसाब से एक बाइंग अपॉर्चुनिटी बन रही है ऐसे पर्टिकुलर stock में। तो ये जो stock है, जिस stock के बारे में हम बात कर रहे थे, वो है जी एम एम फॉडलर। अगर हम बात करें अगले stock के बारे में जो कि है आई सी I L, इसके फंडामेंटल्स हम देखें तो आप देख सकते हैं dividend yield zero point five two percent के आसपास है, कंपनी प्रॉफिटेबल है, कैश फ्लो हालांकि नेगेटिव है, पेट्रोस्की स्कोर के हिसाब से लॉन्ग टर्म के लिए फिट बैठ रही है, रिटर्न ऑन इक्विटी बेहतरीन है, रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड बेहतरीन है और debt to equity zero point four four है। यहाँ पे प्राइस टू अर्निंग रेशियो के हिसाब से और पी जी रेशियो के हिसाब से ये stock भी अंडर वैल्यूड के आसपास ट्रेड करता हुआ दिखाई दे रहा है। अब ये कॉन्ट्रास्ट है, देखिए आप, ये फिफ्टी टू वीक्स हाई के आसपास मिल रहा है, G M M Pfaudler fifty two weeks low के आसपास मिल रहा था, लेकिन उसमें एक बाइंग अपॉर्चुनिटी हमें देखने को मिल रही है। यहाँ पे आई सी I L यानी कि इंडो काउंट इंडस्ट्रीज लिमिटेड जो हुआ करती थी फिफ्टी टू वीक्स हाई के आसपास मिल रहा है, लेकिन टेक्निकली क्या इसमें बाइंग अपॉर्चुनिटी बन रही है या नहीं, ये हम देखते हैं टेक्निकल लेवल्स पे। तो टेक्निकल लेवल्स पे आप देखिए आपको एक अच्छा खासा ब्रेकआउट दिया तीन सौ पचास रुपये के आसपास। तो जैसा कि हमने कहा था राइट, कुछ stocks ब्रेकआउट की कैटेगरी में आते हैं जहां पे एक पर्टिकुलर रेजिस्टेंस को ब्रेक करके बाहर की तरफ निकलते हैं और वो शॉर्ट टर्म में ही एक अच्छा खासा रिटर्न्स दे जाते हैं। और कुछ stocks क्या होते हैं, गिरावट के बाद आपको रिवर्जन देने की कोशिश करते हैं। तो हमें इन दोनों stocks को पकड़ना आना चाहिए और हम इन दोनों stocks को टेक्निकल एनालिसिस से पकड़ सकते हैं। ठीक है, चलिए यहाँ पे बात करते हैं इसके शेयर होल्डिंग पैटर्न के बारे में। तो दिसंबर ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री में प्रमोटर्स अट्ठावन परसेंट थे, उनतीस परसेंट यहाँ पे पब्लिक थी और यहाँ पे आप देख सकते हैं दो ग्यारह परसेंट के आसपास आपको इंस्टीट्यूशंस देखने को मिल रहे थे, बट ये मोस्टली सारे एफ I Is थे। तो जनरली हम एफ I Is को ट्रस्ट नहीं करते जब भी हमें लॉन्ग टर्म stocks को डिसाइड करना होता है इन्वेस्टमेंट के लिए। ठीक है, चलिए अब यहाँ पे बात करते हैं प्रिंस पाइप्स लिमिटेड की। तो प्रिंस पाइप्स देखिए यहाँ पे आपको कंसिस्टेंटली डिविडेंड नहीं प्रोवाइड कर रही है, लेकिन कंपनी प्रॉफिटेबल है, कैश फ्लो भी पॉजिटिव है, पेट्रोस्की स्कोर के हिसाब से लॉन्ग टर्म के लिए fit बैठ, रिटर्न ऑन इक्विटी दस परसेंट से कम है, रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड बारह परसेंट है और डेट टू इक्विटी यहाँ पे जीरो पॉइंट जीरो फोर है, डेट बिल्कुल ना के बराबर है। प्राइस टू अर्निंग रेशियो के हिसाब से कह सकते हैं थोड़ा सा ओवर वैल्यूड के दाम के आसपास ट्रेड करता हुआ दिखाई दे रहा है। तो जनरली ओवर वैल्यूड जो stocks होते हैं वैल्यू इन्वेस्टिंग के तहत हम उनमें एक गिरावट का इंतजार करते हैं, लेकिन ओवर वैल्यूड के होने के साथ ही साथ अगर हमें एक ब्रेकआउट मिल रहा होता है किसी भी stock में तो शॉर्ट टर्म के लिए हमारी अपॉर्चुनिटी हो सकती है उसमें इन्वेस्टमेंट करके रिटर्न्स पाने की। तो यहाँ पे टेक्निकल लेवल्स पे देखें तो आपको ब्रेकआउट तो नहीं दिया, लेकिन एक छोटा सा ब्रेकआउट देने की कोशिश हुई है छः सौ रुपये के आसपास। इसमें गिरावट होने के बाद आपको रिवर्जन होने की कोशिश हो रही है और ये प्राइसेस यहाँ पे सात सौ रुपये तक जा सकते हैं रिसेंट शॉर्ट टर्म में। ये बेस्ड ऑन टेक्निकल एनालिसिस हम यहाँ पे देख सकते हैं। ठीक है, अगर हम एक मंथ के कैंडलस्टिक चार्ट की बात करें तो एक मंथ के कैंडलस्टिक चार्ट पे आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको एक तरह से डबल बॉटम बनाने की कोशिश हुई है पाँच सौ अड़तीस रुपये के आसपास। वहाँ से प्राइसेस सीधे सीधे सात सौ चालीस सात सौ पचास रुपये तक जा सकते हैं शॉर्ट टर्म ड्यूरेशन में। ठीक है, चलिए अब यहाँ पे शेयर होल्डिंग पैटर्न अगर हम देखें तो दिसंबर ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री में इकसठ परसेंट के आसपास प्रमोटर्स, पंद्रह परसेंट यहाँ पे पब्लिक, और यहाँ पे आप देख सकते हैं आपको करीब करीब तेईस परसेंट के आसपास इंस्टीट्यूशनल शेयर होल्डिंग यानी कि क्वालिफाइड इन्वेस्टर्स का इन्वेस्टमेंट देखने को मिल रहा है। ठीक है, चलिए यहाँ पे अगर हम बात करें टानला प्लेटफॉर्म्स लिमिटेड के बारे में, तो ये बेसिकली ये सारी की सारी कंपनियां जिनके बारे में हम डिस्कस कर रहे हैं, इनके बारे में आपको ये भी पता होना चाहिए कि ये कंपनियां कर क्या रही हैं और इनके बिजनेस में क्या डिमांड रहती है, इनके बिजनेस सेगमेंट में ओवरऑल क्या ग्रोथ का स्कोप है, ये भी हमें पता होना चाहिए। अब यहाँ पे टानला प्लेटफॉर्म्स देखिए तो बेसिकली क्लाउड कम्युनिकेशन प्रोवाइडर है, राइट। क्लाउड कम्युनिकेशन प्रोवाइडर होने के साथ ही साथ यहाँ पे फंडामेंटल्स देखें तो कंसिस्टेंटली डिविडेंड प्रोवाइड करिए, प्रॉफिटेबल है, कैश फ्लो हालांकि नेगेटिव है, पित्रोस्की स्कोर के हिसाब से लॉन्ग टर्म के लिए फिट बैठ रही है, रिटर्न ऑन इक्विटी बेहतरीन है, रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड बेहतरीन है। और यहाँ पे प्राइस टू अर्निंग रेशियो के हिसाब से और पी जी रेशियो के हिसाब से कह सकते हैं अभी ये stock अंडर वैल्यूड दाम पे ट्रेड कर रहा है। Debt to equity zero point zero five है, डेट की वजह से फेलियर के चांसेस बहुत ही कम है। तो फंडामेंटल्स इसके बहुत ही साउंड है। और साथ ही साथ यहाँ पे ध्यान दीजिए तो अंडर वैल्यूड के आसपास भी ट्रेड करने को दिखाई दे रही है पर्टिकुलर कंपनी। ऐसे में अगर हम टेक्निकल्स इसके देखेंगे तो बातें हमें क्लियर समझ में आएंगी। अब यहाँ पे टेक्निकल्स देखिए तो एक दिन के कैंडलस्टिक चार्ट पे गिरावट हुई थी, एक तरह से डबल बॉटम बनाया आठ सौ सात रुपये के आसपास, वहां से रिवर्जन करने की कोशिश किया, लेकिन पिछले तीन चार दिनों से कंसोलिडेशन जोन बनाता हुआ दिखाई दे रहा है। अब यहाँ पे कंसोलिडेशन जोन बनाते हुए अगर ये ब्रेकआउट देता है तो प्राइसेस हमें यहाँ पे ग्यारह सौ रुपये के आसपास देखने को मिल सकते हैं आने वाले समय में। इसको अगर एक मंथ के कैंडलस्टिक चार्ट पे करें तो एक मंथ के कैंडलस्टिक चार्ट पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे एक हाई बनाया था बारह सौ रुपये के आसपास, बारह सौ रुपये से प्राइसेस फिर से गिरावट हो रही है इसमें पिछले कुछ महीनों से। और अगर प्राइसेस यहाँ पे फर्दर सात सौ पंद्रह रुपये के नीचे आते हैं तो सात सौ पंद्रह रुपये के नीचे आपको पाँच सौ पंद्रह रुपये तक भी देखने को मिल सकते हैं। तो अगर हम ऐसे एनालाइज करते हैं तो ये जितनी भी प्रोबेबिलिटीज़ हैं उन प्रोबेबिलिटीज़ को हम लेते हुए आगे बढ़ते हैं और साथ ही साथ एक सही डिसीजन लेते हुए मनी मैनेजमेंट के साथ, रिस्क मैनेजमेंट के साथ इन्वेस्टमेंट या ट्रेडिंग करते हैं। देखिए यहाँ पे हम डिस्कशंस कर रहे हैं, डिस्कशंस का मतलब ये नहीं कि ये सभी के सभी stocks आपके लिए रिकमेंडेशंस हैं कि आप बाई कर लीजिए। अगर आप बातें ध्यान से सुन रहे होंगे तो आपको समझ में आ रहा होगा कि stock market में किन बातों का ध्यान रखना चाहिए हमें इन्वेस्टमेंट या ट्रेडिंग करते समय या स्विंग ट्रेडिंग करते समय। ठीक है, चलिए यहाँ पे शेयर होल्डिंग पैटर्न अगर हम टानला प्लेटफॉर्म्स का देखें तो मार्च ट्वेंटी ट्वेंटी फोर में चौवालीस परसेंट के आसपास प्रमोटर थे, चालीस परसेंट यहाँ पे पब्लिक थी और यहाँ पे जितने भी थे सारे के सारे इंस्टीट्यूशंस जो थे एफ I Is थे। तो यहाँ पे जो F I Is bulk investment करते हैं किसी भी stock में, ऐसे stock में जनरली हम ट्रस्ट नहीं करते हैं लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट के पर्पज से। हालांकि अगर टेक्निकली हमें ये अपॉर्चुनिटी दे रहे हैं तो टेक्निकली अपॉर्चुनिटी में एक शॉर्ट टर्म ट्रेड बन सकता है ऐसे stocks में। ठीक है, चलिए यहाँ पे बात करते हैं मुथूट फाइनेंस लिमिटेड के बारे में। तो ये जो कंपनी है ये भी आपको कंसिस्टेंटली डिविडेंड पे आउट कर रही है, कंपनी प्रॉफिटेबल है, कैश फ्लो हालांकि नेगेटिव है, रिटर्न ऑन इक्विटी बेहतरीन है, रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड बेहतरीन है और डेट यहाँ पे कंसीडर हम नहीं करेंगे। प्राइस टू अर्निंग रेशियो के हिसाब से और पीजी रेशियो के हिसाब से ये stock अंडर वैल्यूड दाम के आसपास ट्रेड करते हुए दिखाई दे रहा है। तो फिफ्टी टू वीक्स हाई के आसपास ये stock है, लेकिन अभी अपने प्राइस पे ये अंडर वैल्यूड दाम पे ट्रेड कर रहा है। और टेक्निकल लेवल्स पे अगर हम देखें तो यहाँ पे ब्रेकआउट दिया है पंद्रह सौ बीस रुपये के आसपास और ब्रेकआउट देने के साथ ही साथ एक अच्छा खासा रिटर्न्स ऑलरेडी दे दिया है शॉर्ट टर्म में। तो ऐसे में हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि फर्दर दस पंद्रह बीस परसेंट यहाँ से प्राइसेस अप्रिशिएट हो सकते हैं शॉर्ट टर्म में।
अगर हम इसको देखें एक मंथ के कैंडल स्टिक चार्ट पर, तो एक मंथ के कैंडल स्टिक चार्ट पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पे आपको ब्रेकआउट मिला है, लेकिन ब्रेकआउट जो है कन्विंसिंग अभी नहीं है, यानी कि फॉल्स ब्रेकआउट भी हो सकता है, यानी कि इसमें गिरावट भी हो सकती है। तो ऐसे में थोड़ा सा इंतज़ार करना चाहिए हमें, प्राइसेस के फिर से यहाँ पे सोलह सौ रुपये के आसपास आने का इंतज़ार करना चाहिए। खासतौर पे ये स्ट्रैटेजी अपनाते हैं जो कि लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट की कैटेगरी के इन्वेस्टर्स होते हैं। शॉर्ट टर्म वाले ऑलरेडी यहाँ पे पोजीशन बना चुके होंगे with a certain stop loss. तो स्टॉप लॉस यहाँ पे सोलह सौ के नीचे रहेगा ऐसे stocks में जिन्होंने की शॉर्ट टर्म होल्डिंग बनाई होगी इस पर्टिकुलर stock में। ठीक है, चलिए यहाँ पे शेयर होल्डिंग पैटर्न देखिए तो तिहत्तर परसेंट प्रमोटर्स, केवल और केवल तीन साढ़े तीन परसेंट यहाँ पे पब्लिक है और यहाँ पे भी एक अच्छी खासी इन्वेस्टमेंट आपको देखने को मिल रही है इंस्टीट्यूशंस की, यानी कि क्वालिफाइड इन्वेस्टर्स ने यहाँ इन्वेस्टमेंट आपको कर रखा है। ठीक है, तो इन सभी stocks की एनालिसिस जो हमने की है वो हमने फिगर आउट किया है शून्य बाई फिनवेजिया के इस पर्टिकुलर प्लेटफॉर्म से, जिसका नाम है I K F. I K F tool जो पर्टिकुलर यहाँ पे आप देख सकते हैं, जब भी आप शून्य बाई फिनवेजिया में लॉगिन करेंगे तो आपको कुछ ऐसा डैशबोर्ड देखने को मिलेगा जहाँ पे आई के एफ का ऑप्शन भी आपको देखने को मिलेगा। आई के एफ का मतलब है I know first. यहाँ पे बेसिकली आप सारे अपने जो भी वॉच लिस्ट है वो देख सकते हैं, यहाँ पे मार्जिन वगैरह आप देख सकते हैं, फंड्स वगैरह ऐड्स कर सकते हैं, जो भी आपके ऑर्डर्स हैं उस सर्टेन डे में आप वो देख सकते हैं, होल्डिंग्स की इन्फॉर्मेशन देख सकते हैं, पोजीशंस अगर आपने ले रखी है वो देख सकते हैं। साथ ही साथ यहीं से आप G T T order, basket order, equity S I P orders भी क्रिएट कर सकते हैं। तो ऑल इन ऑल बहुत ही बेहतरीन प्लेटफॉर्म प्रोवाइड करता है हमें शून्य बाई फिनवेजिया, जहाँ पे आई के एफ पे अगर हम क्लिक करते हैं तो आप देख सकते हैं कि I know first के तहत आपको डेली मार्केट फोरकास्ट मिलता है, जहां पे you can get the top ten picks for the day based on A I powered predictive algorithm. Daily stock market forecast and top stock picks are based on self learning predictive algorithms. The predictive algorithm is based on A I, machine learning, artificial neural networks and generic algorithms. इसके साथ ही साथ यहाँ पे six time ranges for each daily forecast with the best market opportunities for short, mid and long term. तो यहाँ पे आपको एक फोरकास्ट प्रोवाइड किया जाता है बेस्ड ऑन सर्टेन एल्गोरिथम्स और उन एल्गोरिथम्स के जरिए आपको कुछ stocks पिक्स दिया जाता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इनका जो बेसिक पैकेज परफॉर्मेंस रहा है, पास्ट परफॉर्मेंस रहा है, ये सभी के सभी stocks ने एक अच्छे खासे रिटर्न्स ऑलरेडी दिए हैं। यहाँ पे आप ध्यान दीजिए तो एफ एस एल ने करीब थर्टीन परसेंट का रिटर्न्स दिया है, टाटा एलेक्साई ने यहाँ पे आठ परसेंट का, चोलामंडलम फाइनेंस ने करीब करीब छः परसेंट के आसपास रिटर्न्स दिया है। तो अगर हम यहाँ पे क्लिक करते हैं गेट स्टार्टेड now पे, तो हमें कुछ ऐसा देखने को मिलेगा जहाँ पे आप देख सकते हैं कि I know first के तहत ए आई stock पिक्स देखने को मिल रहे हैं और ये हीट मैप आपको देखने को मिल रहा है। कुछ stocks ग्रीन में देखने को मिल रहा है, कुछ stocks यहाँ पे रेड में देखने को मिल रहे हैं। तो basically Lupin, Bharat Forge, O N G C, Hero MotoCorp, इन सभी में आपको एक सेल सिग्नल देखने को मिल रहा है। और ये सभी stocks जो हैं जैसे कि डी मार्ट है, लॉरस लैब्स है, ए पी एल अपोलो, इन सभी में आपको एक बाई सिग्नल देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पे जो stocks हमने लार्ज कैप की कैटेगरी में सेलेक्ट किए थे वो stocks यहाँ पे लार्ज कैप की कैटेगरी से मुथूट फाइनेंस लिमिटेड आप देखिए सोलह सौ चौवन रुपये के आसपास ट्रेड कर रहा है। और यहाँ पे ध्यान दीजिए तो आई के एफ टूल के तहत यहाँ पे आपको एक सिग्नल देखने को मिल रहा है। सिग्नल का पॉइंट यहाँ पे एक सौ एक है और प्रेडिक्टेबिलिटी यहाँ पे जीरो पॉइंट थ्री थ्री है। तो बेसिकली सिग्नल का मतलब क्या होता है? Signal represents the predicted movement and direction of each particular asset, indicating whether it is likely to increase or decrease in the value.
और इसके साथ ही साथ यहाँ पे जो प्रेडिक्टेबिलिटी स्कोर होता है ये बेसिकली प्लस वन से माइनस वन का स्कोर होता है। Predictability is the historical correlation between past algorithmic predictions and the actual market movements for each particular asset. तो यहाँ पे based on certain past algorithmic predictions plus one से माइनस वन का स्कोर दिया जाता है इन stocks को। तो प्लस वन के आसपास अगर स्कोर होता है तो वो बेटर स्कोर माना जाता है शॉर्ट टर्म इन्वेस्टमेंट के पर्पज से। ठीक है, तो यहाँ पे हमने मुथूट फाइनेंस यहाँ से डिस्कवर किया था और साथ ही साथ टैनलर प्लेटफॉर्म्स यहाँ से डिस्कवर किया था, जिसका कि सिग्नल सिक्सटी टू है और predictability zero point five seven है। और इसके साथ ही साथ मिड कैप की कैटेगरी से आई सी I L, G M M Pfaudler और प्रिंस पाइप्स हमने यहाँ से फिगर आउट किया था। इसका मतलब ये नहीं कि ये सभी के सभी रिकमेंडेशंस हैं शॉर्ट टर्म के लिए। हम टूल्स का इस्तेमाल करते हैं अपनी एफिशिएंसी को बढ़ाने के लिए और साथ ही साथ टूल्स का इस्तेमाल करने के साथ हमें खुद की एनालिसिस भी करनी आनी चाहिए और based on certain risk management, money management हमें swing trade या शॉर्ट टर्म इन्वेस्टमेंट करना चाहिए ऐसे stocks में जिनमें कि आपको शॉर्ट टर्म में एक बाइंग अपॉर्चुनिटी बन रही हो। ठीक है, ठीक है, तो बेसिकली यहाँ से आप इंडाइसेस की भी इंफॉर्मेशन देख सकते हैं, nse और बी एस ई का हीट मैप देख सकते हैं, साथ ही साथ जो परफॉर्मेंसेस हैं, पास्ट परफॉर्मेंसेस वो आप यहाँ पे देख सकते हैं। आप देख सकते हैं नेशनल एल्यूमिनियम, आई सी I L के पास्ट परफॉर्मेंसेस और साथ ही साथ mid cap and small cap category की भी परफॉर्मेंसेस देख सकते हैं। ठीक है, तो बेसिकली यहाँ पे A I powered signal based analysis जो है ये शून्य बाई फिनवेजिया के यूजर्स के लिए ही है, यानी कि आपके पास अगर शून्य का डीमैट एंड ट्रेडिंग अकाउंट है तो ही आपको इसका एक्सेस मिलेगा। जहाँ पे एल्गोरिथमिक फोरकास्ट के तहत डेली डाटा ड्रिवन सिग्नल्स मिलते हैं, मार्केट फोरकास्ट के तहत projections for six time horizons, और जैसे कि हमने देखा यहाँ पे हीट मैप्स आपको देखने को मिलते हैं where you can get insights to into the stock market trends. ठीक है, तो ये बेसिकली एक सब्सक्रिप्शन बेस्ड मॉडल है जहाँ पे अगर आप एक महीने के लिए ट्राई करना चाहते हैं तो आपको फ्री ट्रायल मिलता है थर्टी डेज के लिए। उसके बाद आपको seven ninety nine rupees plus eighteen percent का जी एस टी इंक्लूड करके आपको पे करना होगा per month to avail this services. तो I think यहाँ पे क्लियरली आपको समझ में आ गया होगा कि सारे के सारे जो stocks हमने डिस्कस किए शॉर्ट टर्म में क्या अपॉर्चुनिटीज हो सकती है और साथ ही साथ कैसे हम शून्य बाय फिनवेजिया का इस्तेमाल करते हुए ऐसे stocks को फिगर आउट कर सकते हैं अपने शॉर्ट टर्म ट्रेडिंग के लिए। तो इस वीडियो में फिलहाल इतने ही दोस्तों, उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आई होगी, इसमें दी गई जानकारी आपके काम की होगी। वीडियो को लाइक करिए, कोई भी सवाल है तो कमेंट जरूर करिए और वीडियो को अपने दोस्तों में share करिए। और दोस्तों यहाँ पे डिस्क्लेमर के किसी तरह का रिकमेंडेशन नहीं होता है हमारी वीडियोज़ में कि आप ब्लाइंडली हमारे द्वारा डिस्कस किए गए stocks में इन्वेस्टमेंट करिए। हम आप लोग के लिए इन्फॉर्मेशन लाते हैं ताकि आप सीख सकें और एक प्रॉफिटेबल इन्वेस्टर या ट्रेडर बनने की राह पर आगे बढ़ सकें।